अतिथियों में मैं सबसे छोटा हूँ आज, पर बड़ा ही अच्छा फील हो रहा है कि जो वर्षों की मेहनत थी वो इसी दिन के लिए बनाई गई थी। माता पिता ने जो तेईस साल संघर्ष किया उसका परिणाम तीन दिन पहले आया। क्योंकि अतिथियों में रूपाराम जी नामा जो सर है वो मेरे पिता के मार्गदर्शक रहे हैं, तो ये बड़े अच्छे से वाकिफ़ हैं कि किस प्रकार से इन्होंने मेरे पिता को मार्गदर्शन किया कि पढ़ाना है, ऐसे करना है। तो मेरी जो सफलता की कहानी रही है उनके पीछे सर का बहुत बड़ा योगदान रहा है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और आज आपको देखकर बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ। मुझे रामधारी सिंह दिनकर जी की रश्मि रथी की आ, कुछ लाइनें याद आती है आ, कि आ, माना अगम अगाध सिंधु है, संघर्षों का पार नहीं है, किंतु डूबना मझधारों में इस साहस को स्वीकार नहीं है। हम पश्चिमी राजस्थान में रहते हैं, धोरों में रहते हैं, यहाँ की बंजर भूमि के अंदर तुम्बे उगते हैं, लेकिन आज वो धरती हीरे पैदा कर रही है। बाड़मेर की कई शख्सियतों ने भारत पर ही नहीं, हमारे आज बीच में भी एक ऐसा एग्जाम्पल है जिन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी यूएसए के अंदर अपना लोहा मनवा लिया है। आज बाड़मेर को किसी मार्ग मोटिवेशन की आवश्यकता नहीं है, बाहरी मोटिवेशन की आवश्यकता नहीं है, वो खुद अपना अंदर से मोटिवेशन पैदा करेगा और जिस भी फील्ड में जाना चाहे, चाहे वो शिक्षा की हो, खेल की हो, बिजनेस की हो, किसी भी फील्ड में जाएगा वो अपना लोहा जरूर मनवाएगा। आप सभी लोगों से मेरी बस यही, माता पिता से तो स्पेशली ये उम्मीद रहेगी मेरी, अपने बच्चे हो चाहे बच्ची हो, उनको जरूर टाइम दें। वो बड़े जी जान से लड़ रहे हैं। वो मैं इस चीज़ को बड़ी मैं मैंने महसूस किया है, मैंने परिवार के ताने से है, मैंने घर वालों से ताने से, मेरे रियल परिवार में भी ऐसा हो चुका है। आप उनको, उनके ऊपर विश्वास रखिए, वो करके दिखाएंगे, आपको कभी वो सिर नीचा नहीं दिखने देंगे, वो जरूर करेंगे। बस उनके है ना सिर के ऊपर हाथ रख दीजिए आप कि तू लड़, तेरे पीछे मैं खड़ा हूं, समाज से मैं लड़ूंगा, लेकिन तू तेरी परिस्थितियों से तू लड़, मैं लड़ा हूं। मेरे पिता ने मेरे ऊपर हाथ रख दिया कि मैं पूरे समाज से मैं लड़ लूंगा, तू लड़ता रहे, बस तू तेरी परिस्थितियों से लड़। मैं लड़ा, मैं जी जान से लड़ा, मुझे, मुझे बहुत अच्छे गुरुजन मिले, उनकी दिखाई राह मिली और मैं चलता गया। मैंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बस मेरा एक जमीर था, वो नहीं मरा कि मैं हिम्मत नहीं हारूंगा, मतलब नहीं हारूंगा। मैंने यूपीएससी सीडीएस का पांच बार इंटरव्यू में डिस्क्वालीफाई हो गया, अंतिम स्टेज पर मैं आउट होता, आंखों से आंसू आ रहे होते कि क्यों नहीं सफलता मिल रही है, लेकिन ऊपर वाले की ने मेरी डेस्टिनी में ये लिख रखा है कि ये बंदा यहां जाएगा तो जाएगा। और 16 अगस्त 2023 को रात साढ़े दस बजे मेरा रिजल्ट आया।
माता पिता तो थे ही, उनकी आँखें तो नम थी थी, लेकिन मैं पूरी तरह इमोशनली टूट चुका था। मुझे अब अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि मैंने वो कर दिखाया क्या। स्पेशली बच्चों की या फिर मेरे छोटे भाई बहनों की बात करूँ, हमारे, हम जिस परिवार से बैकग्राउंड से आते हैं, हमारे माता पिता बहुत कड़ी मेहनत करते हैं ना। हमारे स्पेशली पश्चिमी राजस्थान के जो लोग हैं, जो घर ढाणी परिवार में रहते हैं, जो सुबह शाम कमाते हैं और शाम को उनके घर में चूल्हा होता है, तो वो या तो खेती मजदूरी करते हैं या घर घर जाके सामान बेचते हैं या कमठे पे जाते हैं। हमें हार्डवर्क करना आता है, लेकिन हार्डवर्क को डायरेक्शन में एक सही डायरेक्शन नहीं मिल पा रही है। जब एक राइट डायरेक्शन मिल जाएगी हमारे हार्डवर्क को, तो फिर हम, हम बहुत अच्छा करना शुरू कर लेंगे। आपसे बहुत सारे लोगों की उम्मीदें हैं, घर की है, परिवार की है, आप उन उम्मीदों पे हमेशा खरा उतरें। एक शॉर्ट टाइम की खुशी के लिए कभी अपने आप को ना झोंकें कि ये हो जाएगा, क्योंकि ये जो उम्र है ये सही और गलत दो रास्तों की ओर मुड़ी हुई है। यदि आपने सही चुन लिया तो आप अपनी मंजिल पे पहुँच जाएँगे और गलत चुन लिया तो खानदान का नाम तो जाएगा ही जाएगा, आपका अपना पूरा भविष्य भी चला जाएगा। लगे रहिए जी जान के साथ, मेहनत के साथ, कोई नहीं हरा सकता। रियली मान रहा हूं, कोई नहीं हरा सकता। यदि मैं कर सकता हूं तो आप तो हंड्रेड परसेंट करोगे। बस ईमानदारी रखिए, अनुशासन के साथ लगे रहिए। ऊपर वाले हमारे मारवाड़ के अंदर आपने बड़े बुजुर्गों से एक लाइन सुनी होगी कि भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं है। पेशेंस लगेगा, धैर्य लगेगा, समय लगेगा, लेकिन सफलता हंड्रेड परसेंट मिलेगी। सफलता का कोई तोड़ नहीं है, मिलेगी वो हंड्रेड परसेंट मिलेगी। बाकी आप लगे रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ बुलाने के लिए। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैम का। Thank you, thank you so much ma'am.